देश में ऑक्सिजन संकट हो, टीका करन की लेट लतीफी हो, कोरोना से जान गवाने वाले लोगों के परिजनों को मुआफ़जा देना हो, हर बात अदालत को निर्देश देकर राह सरकारों को दिखाने पड़ी है। अब कावर यात्रा को लेकर भी यही हुआ है। कोई प्रतिवंद नहीं। अगर वो व्योधान डालेगा हम उसको बोली से समझाएंगे, ब्योधान डालकर के दंगा कराएगा तो गोली उसको समझा देगे। चार करोड से जिख सर्वालों आते हैं। कहीं भी कोई पालबांका नहीं होता। चुनावी रैलियों में मुख्यमंत्री के पुराने बयान बताते हैं कि धार्विक कावर यात्रा का कितना कनेक्शन इलेक्शन से होता है। अब साथ महीने बाद उत्तर प्रदेश का विधान सबाचुनाव है और जिस कावर यात्रा में खुद मुख्यमंत्री मानते हैं कि चार करोण तक शद्धालू शामिल होते हैं। उस कावर यात्रा को उत्तरा खंड के मुख्यमंत्री ने कोरोणा की तीसरी लहर के आशंका को ध्यान में रखकर जनता की जान बचानी जरूरी बता कर स्थागित कर दिया। लेकिन उत्तर प्रदेश की मुख्यमंत्री योगी आधित्यनाथ ने इजाज़त दे दी। तो कोरोणा के संकटकाल में कावर यात्रा को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने खुद संग्यान ले लिया। पूरी तरह किंग करता व्यवेमूर दिखती है। वो नहीं जानते कि क्या हो रहा है। पर जब प्रधान मंत्री से देश में कोविट-19 की तीसरी लहर के बारे में पूछा गया, तो उन्होंने कहा कि हम थोड़ा सा भी समझावता नहीं कर सकते। कभी कभी लोग सवाल कुछ तेक तीसरी लहर के क्या तैयरी की है। तीसरी लहर के लिए आप क्या करेंगे। आज सवाल ये होना चाहिए हमारे मन में कि तीसरी लहर को आने से कैसे रोखना। तो सुप्रीम कोर्ट के मन में अब खुद से संग्यान लेकर ये सवाल है कि तीसरी लहर के आशंका के बीच कावण यात्रा कराने के पीछे उत्तर प्रदेश की मन्शा क्या है। इस मन्शा को जानने के पीछे वज़ा ये भक्तों की भारी भीड भी है। कह चुकी है कि उत्तर प्रदेश के अंदर कावण यात्रा चलेगी लेकिन उसके अंदर विशेश रूप से और मुक्मंती जी इसमें बल दालते जा रहे हैं कि जो भी स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल्स हैं जिसका मतलब सोशल डिस्टिंसिंग है आपको आर्टी-पी-सी-ार क को भी राजनेतिक दलों ने दिये थे लेकिन क्या संक्रमन मुक्त रैलिया हो पाई थी इसलिए सुप्रीम कोर्ट केंद्र उत्तरा खंड और उत्तर प्रदेश सरकार से कावण यात्रा के बारेम अपना जवाब देने को कहता है जवाब मांगने की नौबत इसलिए भी आ र कावण यात्रा होगी हमारे लिए लोगों की जिंदगी बचाना पहली प्राध्रमिकता है माननी प्रधान मंत्री जी बार बार अन्रोध कर रहे हैं कि भीड़भाड से बचे और जो कोविट के माप दंडे हैं उनको अपना है तो हमने भी प्रात्मा की है सब से और हमारी सर उसकी विवस्ता भी अपने हिसाब से चलती है तो हर चीज पे उत्तर प्रदेश अवल आता है कोविड के मैनेजमेंट पर यहां तक की ऐसांसद भी मोजी को चाते हैं कि वो उनको चुरा के ले जाए जैसे ऑस्तरेलिया का भी मैनेजमेंट को यूजी सरकार को उत्तरा यही कारणे की देश की सर्वोच अदालत ने नोटिस दे कर अब सरकारों से जवाब मांगा है अगली सुनवाई 16 जुलाई को है नखनव से समर्थ श्रिवास्टों के साथ संजय शर्मा दिल्ली आज़तर